अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि Bhopal में Prakash Jha पर Bajrang Dal के कार्यकर्ताओं ने हमला किया था। इसकी निंदा करनी चाहिए, कार्रवाई होनी चाहिए। देखिए, Bajrang Dal के कार्यकर्ताओं का यह रुख स्वरा भास्कर को आहत कर गया और वो अपनी बात रखते हुए ट्वीट करती हैं और स्वरा भास्कर ने डंके की चोट पर एक बात कही। उन्होंने कहा कि नए भारत में उनको डर लगता है, वो यहाँ पर सुरक्षित महसूस नहीं करती हैं। फिर आप लोग ये भी कह सकते हैं कि स्वरा भास्कर ये सारी बातें नए इंडिया में रहकर के कर रही हैं और आज सरकार की आलोचना भी इसी नई इंडिया में करती हैं। अभी इसका मतलब यह है कि हालात इतने बुरे नहीं हुए हैं, लेकिन हमें और आपको इस बात को सुधारने का प्रयास जरूर करना चाहिए कि हालात बिगड़े हैं लेकिन इतने भी नहीं बिगड़े कि इसको सुधारा ना जा सके। इस प्रयास से हमें और आपको नहीं हटना चाहिए। अभी आपको उस ट्वीट को दिखाता हूं जो ट्वीट जो स्वरा भास्कर ने किया था। उन्होंने एक बात का जिक्र किया कि चौंकाने वाला, शर्मनाक और पूरी तरह से अविश्वसनीय, नए भारत में कोई भी सुरक्षित नहीं है। भीड़ पीट पीट करके मार डालने की जो बर्बरता की संस्कृति ने हमें एक ऐसे मुकाम पर पहुंचा दिया है जहां किसी पर भी कभी भी किसी भी चीज से हमला हो सकता है। ये वाकई भयावह है। इस ट्वीट के बाद लोगों ने कई सारे रिएक्शन स्वरा भास्कर को देने शुरू किए। कई लोगों ने कहा कि स्वरा भास्कर आप सीरिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान किसी भी मुल्क में जाइए, वहां रहिए, ऐसी हिदायत देनी शुरू कर दी। स्वरा भास्कर अपने विचारों को खुल करके रखती हैं, लेकिन एक वर्ग उनको पसंद नहीं करता है। अगर मैं आपको ले चलूं अग्निहोत्री की उस बात पर जब उन्होंने स्वरा भास्कर को लेकर कहा था ये एक फेक फेमिनिस्ट है, उसके बाद अग्निहोत्री ने बाद में जो भी सफाई फाई दी वो बात अलग है, लेकिन फेक फेमिनिस्ट स्वरा भास्कर को कहा। स्वरा भास्कर कई फिल्मों में काम कर चुकी हैं। स्वरा भास्कर अपनी फिल्मों के लिए कम, अपने फेमिनिस्ट बयानों के लिए ज्यादा चर्चा में रहती है। तो दोस्त, मैं आज सोच रहा था, कई सारे लोगों के मन में एक सवाल रहता है, तो आज मैं आपके सामने feminism को लेकर के एक चर्चा करना चाहता हूं और बॉलीवुड के सितारों के सहित सहित कई सारे नेताओं के बातों को समझाने की कोशिश करूंगा। feminism जो शब्द है कई सारे लोगों के लिए सरदर्द बन चुका है, बल्कि अधिकतर लोगों को तो इसका असली मतलब भी नहीं पता। लोग ये नहीं समझ पाते हैं कि विरोध करें तो किस बात का करें और समर्थन करें तो किस बात का करें। अब इस शब्द ने इतना बेड़ा गर्क कर रखा है लोगों का, कंफ्यूज हो चुके हैं बहुत बुरी तरह से कि इसका असली मतलब है क्या। लेकिन देखिए, अब खुद ही लोगों ने इसको रॉकेट साइंस बना दिया है, कठिन बना दिया, तो समझ में नहीं आ रहा। तो आज मेरा काम क्या है कि ये सारे झंझट जो टेंट्रम है ना, इनको खत्म करते हैं और आपको बताने की कोशिश करते हैं कि आखिर feminism वास्तव में है क्या। थोड़ा वीडियो लंबा है, पॉडकास्ट, वीडियो पॉडकास्ट आप ले सकते हैं। देखिए, feminism और इसके साथ खड़े होते छोटे मोटे जो विवाद हैं और बड़े विवाद हैं, सबकी बात करूंगा। एक पढ़े लिखे समाज में महिला का सम्मान होना चाहिए, जैसे हर एक इंसान का होता है। इसमें कोई बात विवाद या फिर चर्चा वाली नहीं होनी चाहिए। लेकिन दिक्कतें शुरू कहां से होती हैं? विवाद वहां खड़ा होने लगता है जहां बात इस मोड़ पर आ जाती है कि महिला का सम्मान मर्दों से ज्यादा होना चाहिए। इस तरह की विचारधारा को हम कहते हैं सूडो feminism. अब सूडो feminism feminism के नाम से पहचाने जाते हैं ऐसे विचार। जब ताकत के नाम पर किसी और को दबाए जाने लगे तो एक कंफर्म्ड बायसनेस हो सकती है।
अब देखिए, फर्ज करिए हमें महिलाओं की सुरक्षा का ध्यान रखना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, लेकिन वो हमारे बिना अपनी सुरक्षा नहीं कर सकती, ये धारणा पूर्ण रूप से गलत है। जिन कामों को समाज में नकार दिया जाता है और उसी काम को विवादित श्रेणी में समझा जाता है, तो उस काम को देखने का नजरिया तब पलटता है जब लड़कियां उस काम को कर लेती हैं। हाल ही में हमने एक चीज देखी, बड़ी अजीब सी चीज थी, लखनऊ में कैब ड्राइवर वाली बात। उसके साथ एक दुर्व्यवहार हुआ था। कैसे एक लड़की ने उछल उछल करके एक मामूली सी बात पर ताबड़तोड़ थप्पड़ बरसाने शुरू कर दिए थे। आप सोचिए, अगर वो वीडियो सामने मेरे और आपके नहीं आता तो आज वो कैब ड्राइवर जेल में होता, न जाने कितनी धाराओं के साथ जेल के अंदर पहुंच गया होता और लग गई होती। लेकिन इस पूरे विवाद और वीडियो में एक बात गौर करने वाली ये थी, सरेआम लड़के को पीटा जा रहा था, लेकिन लोगों ने उसकी मदद नहीं की। सवाल यही है, ये अंधापन है। अगर यही मंजर एक लड़की का होता तो न जाने कितने लोग उसको बचाने के लिए उस रण में कूद जाते और अपनी अपनी ताकत का भरपूर परिचय, भरपूर परिचय भी देते, लेकिन उस लड़के की मदद के लिए एक भी हाथ आगे नहीं बढ़ाया गया। यही सवाल है और सोच का विषय भी है। समाज की महिलाओं को सशक्त करने की जरूरत है और ये सभ्य समाज की एक सबसे बड़ी जरूरत भी है। लेकिन दूसरे वर्ग को दबा करके उसका शोषण करके महिलाओं को सशक्त नहीं बनाया जा सकता और ये अस्वीकार्य है। विश्व भर में अगर आप देखेंगे, महिलाओं को अधिकारों का समर्थन करने वाले बुद्धिजीवी वर्ग भी इस बात को कहता है जो बात मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन अंधेपन में हम एक समाज के तौर पर इस बात को भुला देते हैं। सबसे बड़ी बात समझने वाली ये है कि महिला अपना अधिकार पाने में, अपनी सुरक्षा करने में और खुद को काबिल बनाने में सक्षम है। क्या एक वर्ग को या ताकतवर बनाने के लिए दूसरे की बलि चढ़ाना जरूरी है? अब इस ओर ध्यान देने की जरूरत है। फेक feminism का चर्चा की थी, तो आपको मैं एक एग्जांपल देके चलता हूं फेक feminism का। एक feminism का दिखावे को लेकर है ना, समाज में भी बहुत चलता है ये। देखिए, आपको एक एग्जांपल देता हूं। आपने कभी किसी महिला का मजाक बनाने या फिर उस पर भद्दे कमेंट करने के लिए झाड़ लगाई है, पकड़ के झाड़ लगाई है, लेकिन शर्टलेस आदमी के लिए खुद वही कमेंट आपने पास की हो? अगर हाँ, तो यही होता है feminism का दिखावा करना, नारीवाद का दिखावा करना। अगर आपको लगता है कि महिलाओं के शरीर को लेकर भद्दे कमेंट करना गलत है, तो उसी तरह पुरुष के शरीर पर आप कमेंट कर रहे हैं वो भी तो गलत है। ये दिखावा है। समझ में आता है आपको? Feminism का मतलब हमने समझ लिया, लेकिन आखिर विवादों की शुरुआत कैसे कैसे होती है? इसमें नेताएं भी हैं, बड़े-बड़े चेहरे भी हैं, लेफ्ट, राइट, लिबरल, इन सब की बात करूंगा। देखिए, राजनीति की गलियारों में महिलाओं के प्रति काफी सम्मान देखा जाता है, लेकिन समय-समय पर राजनीति के धुरंधर महिलाओं पर कुछ ऐसे बयान दे देते हैं जिन्हें समझना तो दूर, उसकी चर्चा करना भी शर्मसार कर देने वाला होता है। लेकिन जानकारी करनी पड़ेगी।
भारत में राजनीति के जाने माने पक्ष हैं राइट लेफ्ट लिबरल, लेकिन जब तक महिलाओं की बात आती है तो अपने सारे मौलिक ज्ञान को भुला देते हैं और ऊट पटांग बातें बोलना शुरू कर देते हैं। कुछ विवाद हैं, मैं आपको समझाता हूं। देखिए, जेडीयू के जाने माने नेता और सांसद श्री शरद यादव को महिलाओं पर विवादित बयान देने में एक महारत हासिल है। 2017 में उनका बयान यूं था कि वोट की इज्जत आपकी बेटी की इज्जत से ज्यादा बड़ी होती है। अगर बेटे की इज्जत गई तो सिर्फ गांव और मोहल्ले की इज्जत जाएगी, लेकिन अगर वोट एक बार बिक गया तो देश और सूबे की इज्जत चली जाएगी। हर किसी को निर्भया मामले की जानकारी है, सबको पता है। लेकिन जब देश एक बेटी के लिए दुआ मांग रहा था और उसके साथ हुए वीभत्स कांड के प्रति आक्रोश जता रहा था, तो देश की केंद्र की सत्ताधारी पार्टी के लोग जनता के बीच कुछ ऐसे बयान देते नजर आए। पश्चिम बंगाल के जांगीपुर के कांग्रेस सांसद अभिजीत मुखर्जी ने कथित रूप में कहा था कि दिल्ली में 23 वर्षीय युवती के साथ बलात्कार के विरोध में प्रदर्शन में जो हिस्सा ले रही छात्राएं सजी और सवरी महिलाएं हैं, जिन्हें असलियत के बारे में कुछ नहीं पता है। साथ ही उन्होंने कहा था कि हाथ में मोमबत्ती जला करके सड़कों पर आना एक फैशन बन चुका है। ये सजी सवरी महिलाएं पहले डिस्को में जाती हैं, फिर वहां से आने के बाद गैंग रेप के खिलाफ विरोध दिखाने में इंडिया गेट पहुंच जाती हैं। कांग्रेसी नेता हैं दिग्विजय सिंह, वो कहते हैं कि महिलाओं पर उन्होंने एक बार बड़ा ही घटिया शब्द का इस्तेमाल किया था, टंच, टंच माल कह दिया था। बताइए, ये शब्द कहने मुझे खुद शर्म आ रही है। कांग्रेसियों को तो जैसे महिलाओं की कीचड़ उछालने का शौक है भाई, है ना, लेकिन इस मामले में सिर्फ लिबरल विचारधारा के लोग शुमार नहीं है। राइट विंग और नारी सशक्तिकरण के झंडे को सबसे ऊंचा पकड़ के चलने वाली पार्टी भाजपा पार्टी, इनके भी ना कुछ महानुभाव हैं, इस दौड़ में सबसे आगे हैं, रिले रेस में हमेशा जीतते हैं। बीजेपी के नेता हैं कैलाश विजयवर्गीय। महिलाओं को ऐसा श्रृंगार करना चाहिए जिससे श्रद्धा पैदा हो, ना कि उत्तेजना। कभी-कभी महिलाएं ऐसा श्रृंगार करती हैं जिससे उत्तेजना हो जाती है, जिससे लोग उत्तेजित हो जाते हैं। बेहतर है कि महिलाएं लक्ष्मण रेखा में रहें। और जो आपने शब्दों की लक्ष्मण रेखा पार की उसका क्या विजयवर्गीय जी? छत्तीसगढ़ के कोरबा से बीजेपी के सांसद हैं बंसीलाल मेहता। उन्होंने कहा कि राज्य की लड़की के लिए ऐसे शब्द का इस्तेमाल किया जिसे लेकर के काफी आलोचना हुई। महतो ने छत्तीसगढ़ के खेल मंत्री भैयालाल राजवाड़े का नाम लेते हुए कहा कि वो अक्सर बोला करते हैं कि अब बालाओं की जरूरत मुंबई और कलकत्ता से नहीं है, कोरबा की टूरी और छत्तीसगढ़ की लड़कियां टनाटन हो गई हैं। क्या बात है। कुछ कहूं, बलात्कार बढ़ने को लेकर के आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने एक बार क्या कहा था?
बलात्कार एक पाश्चात्य सभ्यता का दुष्प्रभाव है और इसीलिए शहरी इलाकों में ज्यादा होता है। हमारे गांव जहां राष्ट्रीय भावना प्रबल होती है वहां बलात्कार नहीं होते हैं। अब ये बात सोचने वाली है दोस्त कि क्या बलात्कार शहर और गांव देख करके किया जाता है, और क्या बलात्कार जैसी बातें इतनी संवेदनहीनता तरीके से की जानी चाहिए जितनी संवेदनहीनता से इन नेताओं ने किया, लेफ्ट राइट सब वाले लोगों ने। अब जब देश के चुने हुए प्रतिनिधियों के मुंह से महिलाओं पर ऐसे बयान निकलेंगे तो देश की साख कहां जाएगी, ये बात सोचने वाली है। अब जरा कम्युनिस्ट पर भी नजर डाल लेते हैं, क्योंकि इस विचारधारा के लोगों ने हमेशा से राष्ट्रीय पक्ष पर खुल करके बात की है और मुखर विरोध किया है, चाहे उनके साथ सत्ता में भी रहें और नहीं भी रहे हैं। नारी सशक्तिकरण का सबसे बड़ा प्रतीक खुद को ये कम्युनिस्ट मानते हैं। सीपीएम के केरल इकाई के सेक्रेटरी हैं कोडियारी बालाकृष्णन। उन्होंने सेना पर निशाना साधते हुए कहा कि आर बोल्ट बोलते हैं कि जनाब महिलाओं पर चले गए सीपीएम नेता ने कहा वो किसी भी महिला को उठा सकते हैं और उसके साथ बलात्कार कर सकते हैं। महिलाओं के रेप जैसे मुद्दे पर इतनी आसानी से बयान देना जिसका ना कोई सर है और ना ही कोई पैर है, कितना जायज़ आपको लगता है? एक दिलचस्प बात जानकर के आप हैरान हो जाएंगे। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने एक शोध को तैयार किया था। भारत में हर सात ट्वीट में से प्रत्येक एक ट्वीट में महिलाओं के प्रति संवेदनहीनता और अपमानजनक बातें होती हैं। सर्वे में साबित हुआ कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर महिला नेताओं को निशाने पर लिया जाता है। ट्विटर पर सबसे ज्यादा उन महिलाओं नेताओं को, उस महिला नेता को निशाने पर लिया जाता है जो अपनी राय प्रमुखता से रखती है। इसमें महिला नेताओं पर उनके जेंडर, धर्म, जाति, शादी और अन्य पर्सनल मुद्दों को लेकर के निशाना बनाया जाता है। एजेंसी की ओर से देश की कुल पचानवे महिलाओं के ट्विटर प्रोफाइल का ट्रैक किया था, ट्रैक किया गया, जिसमें एक लाख चौदह हजार सात सौ सोलह से अधिक ट्वीट की जांच की गई, जिसमें इन नेताओं को मेंशन किया गया था। ये एमनेस्टी इंटरनेशनल का, अब ये एनजीओ यहाँ से भारत से, इस पे कई तरह के बैन लगा दिए गए हैं, है ना। ये तो मैंने इस पर रिपोर्ट की थी। रिसर्च में यह भी सामने आया कि इनमें से कुल 13.8% ट्वीट में इनके खिलाफ गाली गलौज का इस्तेमाल किया गया था। वहीं मुस्लिम महिला नेताओं को करीब पचानवे फीसद ट्रोलिंग उनके धर्म की वजह से सहनी पड़ी थी। एजेंसी ने यह भी पाया कि इसमें अधिकतर उन ने, महिला नेताओं को निशाने पर लिया जाता है जो कि बीजेपी से ताल्लुकात नहीं रखती हैं। राजनीतिक गलियारों में तो ये बयान धुरंधरों के मुंह से आपने सुना होगा। माया नगरी में जो कुछ अपने मुखर आचरण के कारण हर दिन विवाद में घिर जाता है। एक बार बॉलीवुड की जानी मानी अभिनेत्री Kangana Ranaut अपने साथ विवाद को परछाई की तरह लेकर चलती है। जैसे उनकी पिछली फिल्म थी ना मणिकर्णिका, जिसके लिए उन्होंने नेशनल पुरस्कार से भी उनको नवाजा गया था। उसे लेकर कंगना ने जम करके विवाद फैलाया और कहा, एक बार फिर देश में feminism और सूडो feminism की बहस को हवा दे दी थी। देखिए, जो मणिकर्णिका पर कंगना ने कहा कि कोई महिला केंद्रित फिल्म इतनी असरदार नहीं रही है। अब देखिए, ऐसे बयानों के बाद सोशल मीडिया पे बहस छिड़ना लाजमी था। बहस छिड़ी, तेजी से छिड़ी कि महिलाओं को बराबर का अधिकार क्यों नहीं है या उनकी फिल्म को लोग ज्यादा पसंद क्यों नहीं करते हैं। आपने अपने विवादित बयानों के कारण खुद को महिला सशक्तिकरण के मिसाल के रूप में प्रचारित करने वाली Kangana Ranaut को दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल का गुस्सा भी Kangana Ranaut को झेलना पड़ा था। बीते दिनों फार्मर्स प्रोटेस्ट में शामिल हुई एक बुजुर्ग महिला को शाहीन बाग वाली दादी बताया था, जिसके बाद स्वाति मालीवाल ने अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा, चंद फिल्में करके दिन भर ट्विटर पर गंदगी फैलाना और खुद को बब्बर शेरनी और झांसी की राजनी समझने वाली कंगना इस देश की असली शेरनी, इस देश की मेहनतकश महिलाएं हैं जो किसानी करके देश का पेट भरती हैं, सीमाओं पर देश की रक्षा करती हैं। वाई सिक्योरिटी लेके हवाबाजी करने से कुछ नहीं होता Kangana Ranaut. स्वाति का जो गुस्सा था वो शांत नहीं हो रहा था। स्वाति ने एक अन्य ट्वीट में लिखा, खुद बंदूकधारी वाई सिक्योरिटी में चलती हो और खुद को शेरनी समझती हो, हिम्मत है तो एक दिन खेत में काम करके देखो, एक दिन आम लड़की की तरह बिना सुरक्षा के घूमो, एक दिन गरीब मजदूर की तरह दिन भर बोझा ढोने के बाद घर का काम करके दिखाओ, खुद क्या हो जो दादी की उम्र की महिलाओं को बिकाऊ बताती हो। कई फिल्मों में काम कर चुकी स्वरा भास्कर की बात करना जरूरी है। वो अपने फेमिनिस्ट विचारों के लिए जानी जाती हैं, तो उनके भी कुछ ट्वीट्स हैं, उनका भी जिक्र करना थोड़ा जरूरी है। एक बार की बात है कि देश में लव जिहाद को लेकर के जब आक्रोश पैदा हो रहा था तो स्वरा भास्कर ने हिंदू मुस्लिमों पर एक विवादित ट्वीट किया था। स्वरा भास्कर ने अपने ट्विटर अकाउंट पर लव जिहाद पर अपना नजरिया रखते हुए कहा कि आखिर सरकार लव जिहाद पर कानून क्यों लाने जा रही है। उन्होंने लिखा कि सांप्रदायिक उन्माद को हवा देने के लिए, चुनाव प्रचार के दौरान झूठ फैलाने के लिए, युवा मुस्लिम पुरुषों का अपराधीकरण करने के लिए, हिंदू महिलाओं पर उनकी कामुकता को नियंत्रित करने के लिए। अब इस बयान के कई लोगों ने दो मतलब निकाले। पहला कि क्या किसी महिला को अपने मन से किसी से शादी करने का अधिकार नहीं होना चाहिए और उसकी उत्तेजना के बारे में किसी एक ठेकेदार को बात करने का अधिकार किसने दिया। ये कड़वा सच है कि महिला ही महिला की सबसे बड़ी दुश्मन होती है, क्योंकि अपने विचारों को और अपनी बातों के सही साबित करने के लिए कई ऐसी महिलाएं हैं जो स्वयंभू प्रधान बनकर पूरे, अ, समाज को समझाने की कोशिश में लग जाती हैं। दूसरी बॉलीवुड की अभिनेत्री भी feminism के समर्थन में आई और कहा और खुलकर कहा और महिलाओं के विषय में बात की। जैसे कि ऋतिक रोशन की बात मैं करता हूँ, नारीवाद पर चर्चा करते हुए उन्होंने ट्विटर पे भी लिखा था कि देखिए, नारीवाद से डरने की आपको ज़रूरत नहीं है और ये मानवता के लिए एक लड़ाई है। हालांकि बॉलीवुड के लोग हमेशा से ही सोशल मीडिया पर जस्टिस देने में और अपने विचारों को रखने में आगे रहते हैं। उत्तर प्रदेश के हाथरस में बच्ची के साथ जो कुछ हुआ बलात्कार कांड में, पूरे बॉलीवुड ने दोषियों के फांसी के लिए मांग की थी और पीड़ित बच्ची को समर्थन भी दिया था। लेकिन उन्हीं लोगों में शामिल थी कुछ लोग जिन्होंने दोषियों को सरेआम गोली मार देने की भी मांग कर डाली थी। अब देखो, मसला यह है कि आखिर एक बराबर का समाज कैसे बनेगा, एक वर्ग को बराबर लाकर या फिर दूसरे को दबाकर। सवाल यहां पर यह है कि अब हम कैसा समाज चाहते हैं। पहला, मेरा और आपके अंदर एक इंसानियत होनी चाहिए, ठीक है। किसी वर्ग को दबा करके किसी वर्ग को उठाना यह भी गलत है। हमारे और आपके अंदर इंसानियत होगी तो भेदभाव वाली जो दृष्टि है वो खत्म हो जाएगी। बहुत सारे एग्जाम्पल ऐसे हैं जो नारीवाद का अतिशयोक्ति कर दी है लोगों ने, और कुछ ऐसे एग्जाम्पल हैं अगर पुरुष करें तो अच्छा, अगर वह चीज़ महिला कर लें तो गलत है ना। जैसे कि आप एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं देता हूँ, जैसे कि अगर पुरुष की अगर वाइफ मर जाती है तो वो दूसरी शादी कर लेता है, लेकिन वहीं एक महिला का पति अगर मर जाता है तो वो दूसरी शादी कर लेती है तो समाज उसको दूसरे नज़र, नज़रिए से देखता है, है ना। अगर तलाकशुदा जो महिला है और विधवा जो महिला है, अगर ये शादी करती हैं तो समाज इनको सहज तरीके से स्वीकार नहीं करता, अगर करता है तो उनको उतनी इज्जत नहीं देता है। ये भी एक समस्या है। बहुत सारी बातें हैं जिस पर चिंतन करना चाहिए, लेकिन वही मैं लास्ट में सिर्फ एक ही चीज़ कहूँगा कि हमें उस व्यवहार से बचना चाहिए जो व्यवहार हमें पसंद ना हो। यानी कि जो चीज़ मुझे पसंद नहीं है वो चीज़ सामने वाले को कैसे पसंद हो सकती है। इसी मानसिकता के साथ अगर आप सामने वाले से, दूसरे से, अपने आस पड़ोस से देख करके बात करेंगे तो आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा। वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिएगा। ये लंबे वीडियो टाइप पॉडकास्ट के लिए मुझे आप थोड़ा सा बताइएगा कि भविष्य में और क्या चेंजेस कर सकते हैं और क्या करना चाहिए। बेहतर कंटेंट लाएंगे। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।